तो hello guys, welcome to Career Mentors. और आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास ट्वेल्थ का CHEMISTRY का सॉल्यूशन चैप्टर। बच्चों ध्यान से देखना, अब तक जो हमने क्लासेस ली थी लास्ट की तीन से चार क्लासेस, उसमें हमने इलेवेंथ और ट्वेल्थ का मिक्स न्यूमेरिकल किए थे। और आज हम स्टार्ट करेंगे एक नया टॉपिक। जो न्यूमेरिकल्स आपने कर लिए हैं इलेवेंथ वालों के साथ वो सफिशिएंट है, मोस्ट प्रॉब्ली उसी से आएँगे क्वेश्चंस आएँगे, तो उससे बड़े ट्वेल्थ वालों आपके कोई आएँगे नहीं। बस मोलैरिटी, मोललिटी और नॉर्मेलिटी क्वेश्चन है। हाँ, कुछ क्वेश्चंस मुझे और करवाने हैं, वो मैं आपको चैप्टर के एंड में करवाऊंगा, क्योंकि नहीं तो बहुत ही मोनोटोनस सा पूरा पूरा ये पूरा टॉपिक हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो अभी हम स्टार्ट करते हैं नया टॉपिक। न्यूमेरिकल्स इस चैप्टर में आएंगे ही आएंगे, क्योंकि ये चैप्टर एक फिजिकल CHEMISTRY का चैप्टर है। तो प्लीज़ थोड़ा सा तैयार रहें, प्रिपेयर रहें, एंड आई होप आपको ये पूरा अच्छे से चैप्टर समझ में आ जाएगा। लास्ट जो क्लास में जो आपका टेस्ट हुआ था, आई होप आपको अच्छा लगा होगा। आपका पार्टिसिपेशन बहुत ही सराहनीय था और मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि आपने प्रॉपरली पार्टिसिपेट किया। आने वाले वीडियोस और आने वाले टेस्ट के लिए भी आप अपने फ्रेंड्स को और ख़ुद भी मोटिवेट हो सकते हैं, और उसके लिए क्या कर सकते हैं, आप वीडियोस को कंटिन्यूसली देखते रहें। ठीक है, जिसके नंबर कम थे या जिसके नंबर ज़्यादा थे, ज़्यादा टेंशन मत लो। ठीक है, बस टेस्ट दिया, यही बहुत अच्छी बात है आपकी। ठीक है बच्चों, अब वापस से एक और टेस्ट लेने की कोशिश करेंगे हम कुछ दिनों में, हर संडे को या फिर हर सैटरडे को हम एक टेस्ट लेने का कोशिश करेंगे। चलो देखते हैं बच्चों, आज पहले स्टार्ट करते हैं आज के दिन का, इस वीक का पहला वीडियो सॉल्यूशन का। ठीक है, अब सॉल्यूशन चैप्टर में जो नेक्स्ट टॉपिक आता है बच्चों, वो आता है solubility. जो नेक्स्ट टॉपिक है बच्चों आपके पास वो है बच्चों क्या, solubility. अब तक हमने जो देखा, हमने पढ़ लिया कि सॉल्यूशंस क्या-क्या होते हैं, क्या कैसे कैसे हम सॉल्यूशंस को क्लासीफाई करते हैं, डिफरेंट टाइप की कंसंट्रेशन क्या-क्या होती है सॉल्यूशन की, मोलैरिटी, मोल फ्रैक्शन, मोलैलिटी, सब देखा हमने। ठीक है, आज हम स्टार्ट करते हैं बच्चों solubility. अब बच्चों solubility होता क्या है पहले हम फटाफट देखते हैं। solubility का मतलब होता है बच्चों, सीधी सी मतलब मैं अगर मतलब समझाऊं तो इसका मतलब होता है सॉल्यूबल होने की एबिलिटी। solubility बनाए दो वर्ड से मिलके, solubility बनाए, एक तो सॉल्यूबल और एक एबिलिटी। सॉल्यूबल होने की एबिलिटी को ही क्या कहते हैं बच्चों, solubility कहते हैं। क्या बोला मैंने, सॉल्यूबल होने की एबिलिटी को ही क्या कहते हैं, solubility कहते हैं। इसका सीधा सा मतलब यह है कि आप कैसे एक सॉल्यूट को सॉल्वेंट में घोल सकते हो, इनके बीच में कितना प्रॉपर इंटरेक्शन हो सकता है, उसी को हम कहते हैं solubility. मतलब आप सॉल्यूट को कैसे प्रॉपरली घोल सकते हो, ये सॉल्यूशन या फिर सॉल्वेंट की एबिलिटी को क्या कहेंगे बच्चों, solubility. बात सुन में आई, इतना टेक्निकल मत जाओ। चीनी की पानी में घुलने की क्षमता को क्या कहेंगे बच्चों, solubility. यहां तक बात क्लियर है। अब मान लो एक है हमारे पास चीनी और एक है हमारे पास मिट्टी।
ठीक है, ऑल दो मिट्टी सॉल्यूशन नहीं बनाता बट एग्जाम्पल दे रहा हूँ। एक है आपका चीनी और एक है बूरा, चलो बूरा ले लेते हैं। एक है चीनी और एक बूरा, बूरा जानते हो ना आप? तो एक है चीनी, एक है, एक है चीनी और एक है बूरा। मेरे को बताओ जल्दी कौन घुलता है, चीनी घुलती है बूरा घुलता है? बूरा जल्दी घुलता है। तो इसका मतलब बूरा की सॉल्युबल होने की एबिलिटी चीनी से ज्यादा है। मेरी बात क्लियर है? बूरा की सॉल्युबल होने की एबिलिटी चीनी से ज्यादा है। इसका मतलब solubility ऑफ बूरा is greater than solubility of चीनी। क्या यहां तक मेरी बात आपको समझ में आई? तो solubility ऑफ बूरा is greater than solubility of चीनी। अब इंपॉर्टेंट बात क्या होती है, जब भी हमें किसी भी सॉल्यूट की solubility निकालनी होती है कि कितना सॉल्यूट घुल पाएगा एक रिस्पेक्टिव लिक्विड में, जिस भी लिक्विड की हम बात कर रहे हैं, तो उसके लिए हमें सबसे इंपॉर्टेंट दो कंडीशन याद रखनी है। दो कंडीशन याद रखनी है, तभी आपका क्या होगा, आप आसानी से solubility कंपेयर कर सकते हो और निकाल सकते हो। सबसे पहली बात क्या ध्यान रखना कि आपको टेम्परेचर और प्रेशर क्या करना पड़ेगा, कांस्टेंट रखना पड़ेगा। टेम्परेचर और प्रेशर आपको बच्चों क्या करना पड़ेगा, कांस्टेंट रखना पड़ेगा। अगर आपने टेम्परेचर या फिर प्रेशर को चेंज किया तो solubility भी चेंज होगी। कैसे, अभी बताता हूं। दूसरा, आपको सॉल्वेंट की अम-, मात्रा फिक्स करनी पड़ेगी। सॉल्वेंट का अमाउंट क्या करना पड़ेगा बच्चों, फिक्स करना पड़ेगा। ये दो चीजें ध्यान रख लो, तभी आप किसी भी सॉल्यूशन या किसी भी सॉल्यूट को सॉल्वेंट में घुलने की एबिलिटी को हम क्या कर सकते हैं, आसानी से कंसिडर कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। Condition number one, temperature and pressure remains constant, ठीक है, इन दी एंटायर प्रोसेस। और जो सॉल्वेंट का अमाउंट है वो भी क्या होना चाहिए बच्चों, फिक्स रहना चाहिए पूरी पूरी प्रक्रिया में। अब ऐसा क्यों, इसको मैं बताता हूं अभी थोड़ी देर में। अब प्यारे बच्चों, इन दोनों का रीजन देखते हैं हम कि ऐसा क्यों है कि टेम्परेचर और प्रेशर को आपको solubility निकालने के लिए कांस्टेंट करना पड़ेगा, वेयर एज आपको जो अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट है वो भी कांस्टेंट करना पड़ेगा। देखो होता क्या, मैं आपको पहले solubility का मतलब समझा देता हूं, फिर आप आगे चलेंगे हम होता क्या। देखो मान लो आपको ऐसे गिलास है, उसमें पानी पड़ा है, गिलास है बच्चों, उसमें क्या है, पानी पड़ा है, ठीक है, पानी रखा हुआ है, और आप उसमें क्या कर रहे हो बच्चों, शुगर को घोल रहे हो। अब शुगर आपको बताओ कब तक घुलेगी, जब तक सॉल्यूशन कैसा ना हो जाए। याद करो मैंने तीन टर्म्स बताए थे, अनसैचुरेटेड, सैचुरेटेड और सुपर सैचुरेटेड। फाइनल शुगर कब तक घुलेगी याद करो, जब तक उसका सैचुरेशन पॉइंट ना आ जाए, जब तक सॉल्यूशन सैचुरेटेड सॉल्यूशन ना हो जाए। बात समझ में आ रही है, नहीं आ रही? मान लो इस पानी का सैचुरेशन लेवल है, मान लो यहाँ पे पानी रखा है, मान लो 100 ग्राम, और इसमें मान लो सैचुरेशन लेवल है कितना, पाँच, पचास ग्राम चीनी का। मतलब ये जो 100 ग्राम का पानी है कितनी चीनी अपने अंदर घोल सकता है, 50 ग्राम्स ऑफ शुगर घोल सकता है। यहाँ तक बात क्लियर है मेरी? ये 100 ग्राम पानी है, 50 ग्राम्स ऑफ शुगर घोल सकता है, ठीक है। 50 ग्राम जब शुगर घुलेगी तो तब सोल्यूशन कैसा हो जाएगा बच्चों, सैचुरेटेड सोल्यूशन हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर है? अब अगर मैंने जो दो कंडीशन बताई थी उसको आपको कांस्टेंट रखना है। अगर आपने बच्चों प्रेशर या फिर टेम्परेचर बढ़ाने का गुस्ताखी की, क्या बोला मैंने बच्चों, अगर आपने प्रेशर या टेम्परेचर बढ़ाने की गुस्ताखी की तो क्या होगा, ये पानी का वॉल्यूम क्या होगा, कम या ज्यादा होगा। अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो पानी के मॉलिक्यूल्स के बीच में काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी और जो पानी के मॉलिक्यूल्स के जो मतलब पानी के जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक दूसरे से दूर दूर जाएँगे। दूर दूर जाएँगे तो क्या होगा बच्चों, और चीनी घुलने की कैपेसिटी होगी सोल्यूशन की। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अगर पानी के मॉलिक्यूल्स दूर दूर जाएँगे तो और चीनी घुलने की कैपेसिटी होगी। बात क्लियर है? और चीनी क्या होगी बच्चों, घुलने की कैपेसिटी होगी, क्योंकि बीच में स्पेसेस क्रिएट हो रहे हैं। जैसे मान लो पहले जगह इतनी इतनी सी थी, अब क्या हो गया, पार्टिकल्स दूर दूर गए वाटर के, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ाया, तो अब और चीनी घुलने घुल सकती है किसमें, वाटर के अंदर। तो अगर पहले 50 ग्राम चीनी घुल रही थी और आपने टेम्परेचर मान लो 5 डिग्री बढ़ा दिया, तो 50 के बजाय आप कितनी घुलने लग जाएगी, मान लो 60 डिग्री, 60 ग्राम घुलने लग जाएगी। तो क्या solubility चेंज हुई? जी हाँ, solubility चेंज हुई। तो अगर आपको solubility फिक्स रखनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, टेम्परेचर और प्रेशर की कंडीशन क्या करनी पड़ेगी, कांस्टेंट रखनी पड़ेगी। सिमिलर प्रेशर में क्या होगा मैं आपको बताता हूं। अगर आप प्रेशर ज्यादा अप्लाई करोगे, अगर आप प्रेशर ज्यादा अप्लाई करोगे तो पानी के मॉलिक्यूल्स पास पास आने लग जाएँगे, तो अब चीनी कम घुलेगी। बात समझ में आ रही है? दोनों का इनवर्स रिलेशन है। अगर टेम्परेचर बढ़ाओगे तो पार्टिकल्स के बीच में स्पेसेस बढ़ेंगे और चीनी ज्यादा घुलेगी, और अगर आप प्रेशर बढ़ाओगे तो पार्टिकल्स के बीच में, खुद दिमाग लगाओ ना, प्रेशर अगर आपने बढ़ाया तो पानी पार्टिकल्स के बीच में स्पेसेस कम होंगी और क्या होगा, चीनी कम घुलेगी। यहां तक मेरी बात क्लियर है बच्चों, समझ में आ रही है? तो इस वजह से ध्यान रखना, टेम्परेचर और प्रेशर को आपको हमेशा कांस्टेंट रखना पड़ता है, क्योंकि अगर हम इन दोनों पैरामीटर्स या फैक्टर्स को चेंज करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है आपकी solubility भी क्या करेगी, चेंज होगी या हैम्पर होगी। पहला पॉइंट क्लियर हो गया। दूसरा पॉइंट बच्चों मैं आपको क्या बता रहा था, अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट। अब मान लो पहले यहाँ पे 50 ग्राम चीनी घुल रही थी, जब यहाँ पे कितना पानी था बच्चों, 100 ग्राम पानी था। अब मैंने क्या कर दिया, एक 100 ग्राम का गिलास एक और डाल दिया मैंने इसके अंदर। मैंने क्या किया बच्चों, 100 ग्राम का गिलास एक और डाल दिया। अब थोड़ा सा आप प्रैक्टिकली सोचोगे, क्या इसमें और चीनी अब घुल सकती है, नहीं घुल सकती? क्या अब इसमें से 50 ग्राम ही घुलेगी या फिर और घुल सकती है? जी हाँ बच्चों, और घुल सकती है। तो इसमें क्योंकि और चीनी घुल सकती है तो इसका अब solubility 50 ना रह के 100 हो जाएगा।
कंपैरेटिव देख लो ना, अगर 100 ग्राम में 50 घुल रही थी तो अब कितना हो गया पानी, 200 ग्राम हो गया ना, 100 और डाल दिया तो अब 100 घुल जाएगी, 50-50 कर लो। तो सीधी सी बात क्या कहना चाह रहा हूं मैं, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर आप सॉल्वेंट का अमाउंट चेंज करोगे और आप क्या करोगे, टेम्परेचर प्रेशर को क्या करोगे, चेंज करोगे, तो ऑब्वियस सी बात है solubility भी क्या होगी, चेंज होगी। तो जो मैं solubility की डेफिनेशन लिखने जा रहा हूं उसमें मेरे को ये दोनों फैक्टर्स को मेंशन करना बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो डेफिनेशन आपकी गलत मानी जाएगी। और एग्जाम में solubility की डेफिनेशन आ चुकी है, वन मार्कर आती है बट आती है। तो क्या है बताओ solubility की डेफिनेशन? Solubility की डेफिनेशन बहुत ही सिंपल सी है। At constant temperature and pressure solubility of a solution is defined as the amount of solute dissolved in 100 gram of solvent in order to form saturated solution. यहाँ पे और थोड़ा सा इस ये सारे कीवर्ड हैं, ध्यान रखना बच्चों, जो जो मैं आपको यहाँ पे एनसर्कल कर रहा हूँ सारे कीवर्ड हैं। तो आप एक बार डेफिनेशन देखते हैं फटाफट। At constant temperature and pressure the solubility of a solution is defined as the maximum amount of solute dissolved in 100 grams of solvent in order to form a saturated solution. अब इसका मतलब क्या है बच्चों, समझने की कोशिश करना। पहला पहला जो आपका इंपॉर्टेंट पैरा मतलब कीवर्ड है वो क्या है बच्चों, टेम्परेचर एंड प्रेशर। इसको क्या रखना है बच्चों, कांस्टेंट रखना है, अभी बताया मैंने। अगला क्या लिखा, मैक्सिमम अमाउंट। चीनी ज्यादा से ज्यादा कितनी घुल सकती है, घुलने को तो चीनी का एक दाना भी घुल सकता है, बट हमें एक दाना नहीं देखना, तब तक घोलनी है जब तक सॉल्यूशन कैसा ना हो जाए, सैचुरेटेड सॉल्यूशन होना है। तो ये लिखा है maximum amount of solute that can be dissolved in 100 gram of solvent. यहाँ पे हमने सॉल्वेंट की मात्रा पहले ही क्या कर दी बच्चों, फिक्स कर दी। सॉल्वेंट की मात्रा बच्चों पहले ही क्या कर दी हमने, फिक्स कर दी। तो 100 gram of solvent in order to form saturated solution, in order to form saturated solution. बहुत ईजी है, मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा। मैंने आपको बहुत ही एक प्रॉपर तरीके से समझाने की कोशिश की कि डेफिनेशन कैसे आई है। तो आपको solubility समझ में आ गया कि solubility कैसे जनरेट होगी, आपको समझ में आ गया कि solubility क्या होगा बच्चों, कितना सॉल्यूट घुल सकता है सॉल्वेंट में in order to form saturated solution. ठीक है, कंसीडर क्या करना है आपको, टेम्परेचर और प्रेशर कांस्टेंट होगा और सॉल्वेंट की मात्रा 100 ग्राम होगी। 100 ग्राम एक जनरल है, इसको 100 ही लिखते हैं, ठीक है, जब भी हम कंपैरिजन के लिए solubility निकालते हैं।
चलो ये तो होगी बच्चों आपकी solubility की डेफिनेशन। I hope आपको solubility की डेफिनेशन समझ में आ गई होगी। अब हम आते हैं बच्चों आगे। अब हम आते हैं कि solubility, हम यहाँ पे इस चैप्टर में दो टाइप की solubility डिस्कस करेंगे, मतलब दो चीजों को घोलेंगे। पहली चीज तो क्या घोलेंगे, solubility of gas in liquid, solubility of gas in liquid. एक तो हम ये चीज घोलेंगे बच्चों, एक तो हम ये चीज घोलेंगे इस चैप्टर में, मतलब हम गैस को लिक्विड में घोलेंगे और फिर एनालाइज करेंगे कि solubility पे क्या फर्क पड़ता है। किसको, गैस को लिक्विड में। एग्जाम्पल याद है इसका क्या था? इसका एग्जाम्पल था कोल्ड ड्रिंक वाला, याद करो जब हम कोल्ड ड्रिंक में क्या करते हैं, CO2 को याद करो, CO2 को ऐड करते हैं। तो एक तो हम ये वाली solubility को यहाँ एनालाइज करेंगे बच्चों। दूसरी टाइप की solubility जो हम एनालाइज करेंगे इस चैप्टर में, वो करेंगे solubility of solids in liquid, solubility of solid in liquid. इसका एग्जाम्पल याद है बच्चों आपको, चीनी को पानी में घोलो, सीधी सी बात है, नमक को पानी में घोलो। इस टाइप की solubility, इस टाइप के जो सॉल्यूशन बनेगा इसकी solubility को भी हम इस चैप्टर में एनालाइज करेंगे। तो दो टाइप के हमें सॉल्यूशन को एनालाइज करना है, number one solubility of gas in liquid और number two solubility of solid in liquid. बात क्लियर है? चले बच्चों आगे। तो अब जो नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक आता है बच्चों, ध्यान से सुनना, देखो सोते हुए मत देखा करो, कॉपी पेन निकाल के देखा करो करो, मजा आ जाएगा, सही बता रहा हूं मैं आपको, बिलीव करो मेरी इस बात का। अगला है बच्चों, क्या है टॉपिक हमारे पास, क्या है, factor affecting solubility of gas in liquid, factor affecting solubility of gas in liquid, more specifically factors. तो factors affecting solubility of gas in liquid, मतलब गैस को लिक्विड में घोलना है अगर आपको, तो कौन-कौन से फैक्टर्स होंगे जो रिस्पॉन्सिबल होंगे बच्चों? चार फैक्टर्स होंगे, ध्यान रखना, चार फैक्टर्स होंगे, बहुत ही चार फैक्टर्स बहुत ही आसान आसान से हैं। पहला factor, nature of gas being dissolved, nature of gas being dissolved. जो गैस को हम क्या कर रहे हैं, पानी में डाल रहे हैं, डिसॉल्व कर रहे हैं, उसके नेचर पे डिटरमाइन करेगा क्या solubility कम होगी या solubility ज्यादा होगी। हमारा टॉपिक क्या है बच्चों, हमारा टॉपिक है कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो रिस्पॉन्सिबल होंगे solubility के लिए। किसको solubility के लिए? गैस को लिक्विड में घोलने के लिए। गैस को लिक्विड में घोलने के लिए कौन-कौन से फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होंगे? तो पहला फैक्टर है नेचर ऑफ गैस, गैस की हरकतें कैसी है, ठीक है। अगर गैस ज्यादा घुलने को तैयार होगी तो ऑटोमेटिकली घुल जाएगी, नहीं होगी तो नहीं घुलेगी। चलो अब मैं आपको एक तो बच्चों एक चीज़ समझाता हूँ। देखो हमेशा जब भी कॉम्पोजिशन होता है ना, जब भी कोई दो चीज़ें मिलती हैं, ठीक है, तो उसको उसके जैसा बनने की कोशिश करने के, मतलब वो जो पर्टिकुलर चीज़ है, सॉल्यूट है, वो सॉल्वेंट की तरह बनने की कोशिश करता है। वो एक तरह से होमोजीनियस मिक्सचर होता है, आपको पता है सॉल्यूशन, वो उसकी तरह बनने की कोशिश करता है, तभी जाके एक प्रॉपर solubility होगी। नहीं आ रही बात समझ में? देखो चीनी का दाना होता है सॉलिड फॉर्म में, मैं वैसे बताना चाह रहा हूँ, चीनी का दाना होता है सॉलिड फॉर्म में, बट जब आप बच्चों चीनी को क्या करते हो, पानी में घोलते हो, तो आपको कहीं पे भी सॉलिड नहीं दिखता। मतलब चीनी ने एक तरह से किसकी फॉर्म ले ली, एक तरह से छोटा छोटा हो के लिक्विड की फॉर्म ले ली। ऑल्दो चीनी लिक्विड नहीं बनी है, बट उसके लिए घुलने के लिए क्या करना पड़ेगा, उसको उसके साथ मिलना पड़ेगा, उसी के इंटरेक्शन पे जाना पड़ेगा, उसी के मॉलिक्यूल्स को एक तरह से रेप्लिकेट करना पड़ेगा। बात समझ आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? अगर आपको एक, एक गैंग है, गुंडों की गैंग है, अगर आपको गुंडों की गैंग में अगर आपको शामिल होना पड़ेगा तो आपको, आपको गालियां भी बकनी पड़ेंगी, आपको बीड़ी भी पीनी पड़ेगी, आपको थोड़े गुंडे वाले काम भी करने पड़ेंगे। और अगर आपको मान लो एक अच्छा आदमियों की गैंग में शामिल होना है, गैंग मतलब ग्रुप में शामिल होना है, तो आपको अच्छी बातें करनी पड़ेगी। तो एक तरह से आपका जो नेचर है वो डिपेंड करता है आप किस में घुल रहे हो, ठीक है। सिमिलरली क्या होता है बच्चों, जो गैस होती है उसको अगर लिक्विड में घोलना है तो गैस को पहले लिक्विफाई होना पड़ेगा, तभी गैस क्या है लिक्विड में प्रॉपरली घुल पाती है। नहीं है बस समझ में? जब CO2 होती है उसको हम क्या करते हैं, कोल्ड ड्रिंक के अंदर जब भरते हैं तो आपने जब पहली बार जब ढक्कन नहीं खोलते तो आपने देखा होगा उसी के अंदर वो CO2 पड़ी रहती है, आपको ऐसे अलग से थोड़ी ना दिखती है कि बाहर आ रही है, वो एक तरह से कोल्ड ड्रिंक के अंदर ही क्या हो गई, घुल गई है। इसलिए आप जब ढक्कन खोलते हो उसके बाद जब आप कोल्ड ड्रिंक पीते हो तो आपको CO2 का एहसास होता है, क्योंकि वो धीरे धीरे करके आपकी बॉडी में जाती है। बात समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? कोल्ड ड्रिंक के साथ आपकी बॉडी में जाती है, मतलब उस टाइम तक के लिए, कुछ टाइम तक के लिए जो CO2 है वो कोल्ड ड्रिंक में घुली हुई है प्रॉपरली, मतलब इस टाइम CO2 liquid state में, ना कि गैशियस स्टेट में। बात क्लियर है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? सिमिलरली जब भी किसी गैस को लिक्विड में घुलना है तो उस गैस को पहले लिक्विफाई होना पड़ेगा। लिक्विफाई मतलब उस गैस को लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होना पड़ेगा, तभी वो क्या हो सकती है बच्चों, गैस घुल सकती है किसके अंदर, सॉल्वेंट के अंदर। बात समझ में आ रही है? लिक्विड के अंदर। यहां तक बात क्लियर है? अब मेरे को एक बात बताओ बच्चों, जो गैस आसानी से लिक्विफाई हो सकती है क्या वो ज्यादा घुलेगी या कम घुलेगी? मेरे को एक सीधी सी बात बताओ, यह है गैस ए और यह है बच्चों गैस बी। गैस ए वो आसानी से घुल सकती है तो फटाफट घुल जाएगी लिक्विड में, वेरस गैस बी है जिसको घुलने में थोड़ी मुश्किल होती है तो फटाफट नहीं घुलेगी। तो किसकी solubility ज्यादा होगी, गैस ए की या गैस बी की? तो बहुत सही जवाब बच्चों आपका, गैस ए की solubility ज्यादा होगी क्योंकि उसकी घुलने की क्षमता ज्यादा है और we can say उसकी लिक्विफाई होने की क्षमता ज्यादा है। प्लीज समझने की कोशिश करना, जो गैस आसानी से लिक्विफाई हो सकती है वो आसानी से घुल भी सकती है। यहां तक बात क्लियर है? और जो गैस आसानी से लिक्विफाई नहीं हो सकती वो आसानी से घुल भी नहीं सकती, ठीक है। तो इस समय एक चीज समझ में आ गया कि जो solubility का जो रिलेशन है वो किससे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है बच्चों, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किससे? ईज ऑफ लिक्विफिकेशन या लिक्विफैक्शन, दोनों वर्ड का मतलब एक ही होता है। ईज ऑफ लिक्विफिकेशन या लिक्विफैक्शन, इससे डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ईज मतलब आसानी, तो जो आसानी से लिक्विफाई हो सकती है गैस वो क्या होगी? हाईली सॉल्युबल होगी, और जो आसानी से लिक्विफाई नहीं हो सकती वो क्या होगी? लेस सॉल्युबल होगी। सीधी सी बात है, क्या कहना चाह रहा हूँ, CO2 as compare to O2 आसानी से लिक्विफाई हो सकती है, इस वजह से क्या होगा, CO2 आसानी से घुल जाती है। बात समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? तो ये बात समझने की कोशिश करना क्या कि जो गैस हाईली, अ, क्या कहते हैं लिक्विफेबल होगी, मतलब लिक्विफिकेशन जिसका आसान होगा वो आसानी से सॉल्युबल होगी, और जिसका मुश्किल होगा वो थोड़ा कम सॉल्युबल होगी। यहाँ तक बात क्लियर है। दूसरी बात, अब हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी गैस आसानी से लिक्विफाइड हो सकती है? हमें कैसे पता चलेगा कि ईज ऑफ लिक्विफिकेशन कौन सी गैस का ज्यादा है? तो ईज ऑफ लिक्विफिकेशन बच्चों किसके प्रोपोर्शनल होता है, ध्यान से देखना, क्रिटिकल टेम्परेचर के। सीटी यहाँ पे मतलब क्या है बच्चों? क्रिटिकल टेम्परेचर। अब ये क्या होता है अभी बताता हूं, बस अभी क्या ध्यान रखो कि जिसका क्रिटिकल टेम्परेचर ज्यादा होगा जिस गैस का, उसका ईज ऑफ लिक्विफिकेशन ज्यादा होगा, मतलब वो आसान होगी लिक्विफाइड होना, और जो आसान लिक्विफाइड होना होगी ऑब्वियसली बात है उसका solubility भी क्या होगा, ज्यादा होगा। क्लियर है? तो इसका और इसका भी कैसा रिलेशन है बच्चों, क्रिटिकल टेम्परेचर और ईज ऑफ लिक्विफिकेशन का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। अब दिमाग में सवाल उठता है क्या कि क्रिटिकल टेम्परेचर क्या है बच्चों, ध्यान से सुनना, क्रिटिकल टेम्परेचर क्या है। देखो बच्चों ध्यान से सुनोगे तो सब समझ में आएगा। क्रिटिकल टेम्परेचर क्या है समझने की कोशिश करना। मान लो मेरे पास कोई एक गैस है ए, ये अभी कौन से फॉर्म में है, अभी गैशियस फॉर्म में, और मुझे इसको कन्वर्ट करना है बच्चों कौन से फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में। अब बच्चों क्लास नाइन्थ के आपको सारे पॉइंट्स याद आ जाने चाहिए। अगर मुझे गैस को लिक्विड बनाना है, गैस के पार्टिकल्स बच्चों दूर दूर होते हैं, लिक्विड के पार्टिकल्स पास पास होते हैं। बात समझ में आ रही है क्या बोला मैंने, वापस सुनना। गैस के पार्टिकल्स दूर दूर होते हैं और लिक्विड के पार्टिकल्स एज कंपेयर टू गैस पास पास होते हैं। तो आपको गैस के पार्टिकल्स जो दूर दूर हैं उनको पास पास लाना है। अगर आपको किसी भी गैस को लिक्विफाई करना है तो जो गैस के पार्टिकल्स दूर दूर हैं उनको आपको क्या करना पड़ेगा बच्चों, पास पास लाना पड़ेगा। और गैस के पार्टिकल्स को पास पास लाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पहले मेरे को तो प्रेशर, प्रेशर ज्यादा लगाना पड़ेगा या कम लगाना पड़ेगा, सोच के बताओ बच्चों। पार्टिकल्स को पास लाना है, पार्टिकल जो दूर दूर जा रहे हैं उनको पास लाना है, बच्चे इधर उधर ग्राउंड में घूम रहे हैं, पीटीआई सर को उसको पास लाना है, तो मेरे को बताओ क्या करना पड़ेगा उनको, उनको प्रेशर ज्यादा लगाना पड़ेगा। नहीं तो अगर प्रेशर नहीं लगाएँगे तो बच्चे क्या हो जाएँगे, भाग जाएँगे।
तो प्रेशर क्या करना पड़ेगा? ज़्यादा लगाना पड़ेगा अगर आपको गैस को लिक्विड में कन्वर्ट करना है। बात क्लियर है? दूसरा, टेम्परेचर में क्या करना पड़ेगा बच्चों? टेम्परेचर में, टेम्परेचर में क्या करना पड़ेगा? टेम्परेचर, देखो गैस के पार्टिकल दूर दूर क्यों है? क्योंकि उनकी काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा है। और काइनेटिक एनर्जी किससे रिलेटेबल होती है? टेम्परेचर से। जिस गैस में टेम्परेचर, जिस पार्टिकल्स का टेम्परेचर ज़्यादा होगा उनके अंदर काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होगी और वो इधर उधर ज़्यादा भागेंगे। जिन बच्चों में आग ज़्यादा होती है वो एक जगह बैठते नहीं है, वो इधर उधर भागते हैं, बोलते हैं ना गर्मी बहुत है इस बच्चे में। सेम इन पार्टिकल्स में गर्मी बहुत ज़्यादा है, इनको हमें एक जगह बिठाना है, पास पास लाना है, तो गर्मी बढ़ानी पड़ेगी या कम करनी पड़ेगी बताओ? गर्मी बढ़ानी पड़ेगी या कम करनी पड़ेगी? कम करनी पड़ेगी, क्योंकि ज़्यादा गर्मी होगी तो दूर दूर भागेंगे, तो टेम्परेचर क्या करना पड़ेगा? कम करना पड़ेगा। प्रेशर और टेम्परेचर का इनवर्स रिलेशन होता है, ध्यान रखना। तो अगर वापस से सुनो, गैस को लिक्विड में कन्वर्ट करना है तो आपको प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा, टेम्प-, सॉरी प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा और टेम्परेचर कम करना पड़ेगा। यहां तक मेरी बात क्लियर है आप लोगों को? चले बच्चों आगे। अब बच्चों आगे सुनो, अब मान लो आपने क्या किया, आपने गैस को क्या टेम्परेचर कम करना पड़ेगा, बट आप टेम्परेचर बढ़ा रहे हो, आप टेम्परेचर क्या कर रहे हो, बढ़ा रहे हो, बच्चों को भड़का रहे हो कि भागो, कोच स्कूल छोड़ के भागो, कोचिंग छोड़ के भागो। जब बच्चों को आप भगा रहे हो, टेम्परेचर बढ़ा, बढ़ा रहे हो, मतलब ये गैस दूर जाने की कोशिश करेंगे। वेयर एज स्कूल की क्या कंपल्शन है, स्कूल को बच्चों को क्या रखना है, पास पास रखना है। बच्चों को हम मोटिवेट कर रहे हैं कि भागो, और बट स्कूल को क्या करना है, उसको पास पास रखना है। तो मेरे को बताओ अब पीटीआई को प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा या कम करना पड़ेगा? सोच के बताओ। बच्चे अब भागने को तैयार हैं तो पीटीआई को प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा कम करना पड़ेगा? प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा, डबल बढ़ाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इतने प्रेशर से अब काम नहीं होने वाला, अब उनके अंदर एनर्जी बढ़ चुकी है। अब बच्चे पीटीआई को भी पीटने के, मतलब एक तरह से आप एग्जाम्पल दे रहा हूँ, अब बच्चे बहुत ज़्यादा आक्रोश से हो चुके हैं, अब बच्चे है ना टीचर्स को भी पीटने की हिम्मत रख रहे हैं, ठीक है। आजकल के बच्चे ऐसे खराब होते हैं, ठीक है, शर्म तो आती नहीं है, तो टीचर्स को भी पीटने की क्या करते हैं, हिम्मत रख रहे हैं, तो डबल टीचर्स लगेंगे। मान लो बच्चों को और मोटिवेट करते हैं और बच्चे अब और तेज भागने की बोल रहे हैं, हम तो अब स्कूल में रहेंगे ही नहीं, भागेंगे यहाँ से, तो टेम्परेचर क्या करना पड़ेगा बच्चों, और बढ़ाना पड़ेगा। मान लो कि आपने क्या कर दिया, आपने और मोटिवेट कर दिया और टेम्परेचर बढ़ा दिया, काइनेटिक एनर्जी बच्चों के अंदर इतनी हो चुकी है, बोला अब तो भैया बाइक की मतलब चाबी लगा के स्पीड में चला दी बाइक, तो प्रेशर और बढ़ाना पड़ेगा। बट एक लिमिट आएगी बच्चों की, स्कूल के पास भी एक इनफ रिसोर्सेज है, इनफ मैन पावर है, एक लिमिट ऐसी आएगी कि अब नहीं रुकने वाले बच्चे, अब तो बच्चे बाहर ही निकल के रहेंगे, क्योंकि वो टीचर्स को भी पीट देंगे, सिक्योरिटी गार्ड को भी पीट देंगे, सामने जो आएगा गेट तोड़ देंगे। तो इतना टेम्परेचर अगर आप एक लेवल तक टेम्परेचर बढ़ाओगे, उसके बाद एक ऐसा पॉइंट आएगा जिसके बाद आप चाहे कितना ही प्रेशर लगा लो, अब बच्चे नहीं मानने वाले। एक ऐसे टेम्परेचर का पॉइंट आएगा जब टेम्परेचर इतना ज़्यादा हो जाएगा कि आप कितना भी प्रेशर लगा लो बच्चे नहीं मानने वाले। उसी टेम्परेचर को हम क्या बोलते हैं बच्चों, क्रिटिकल टेम्परेचर।
क्या बोलते हैं बच्चों? क्रिटिकल टेम्परेचर ठीक है? इसका आप सीधा सा मतलब समझाता हूँ। पार्टिकल्स को आपको लिक्विफाई करना है बट पार्टिकल्स पर हम टेम्परेचर लगा रहे हैं तो बाहर भाग रहे तो प्रेशर बढ़ाना पड़ेगा। फिर पार्टिकल्स को हम वापस से कोशिश की लिक्विफाई करने की बट हम टेम्परेचर और बढ़ा रहे हैं। ठीक है? अब इसको एक थोड़ा सा फैक्चुअल डेटा के हिसाब से देखते हैं। कुछ एग्जाम्पल लेके देखते हैं, तब और अच्छे समझ में आएगा आपको। जैसे कि मान लो हमारे पास है कोई गैस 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 का नाम है ए यहाँ है टेम्परेचर यहाँ है प्रेशर हमने टेम्परेचर लगाया ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस का तो प्रेशर कितना लगा? मान लो थ्री एटीएम में काम हो गया। थ्री एटीएम का प्रेशर लगा और वो रुक गए। मैंने टेम्परेचर कर दिया फोर्टी डिग्री सेल्सियस तो प्रेशर मान लो लग गया सौ एटीएम का। मान लो इसके बाद वो लिक्विफाई हो गए। बात समझ में आया? टेम्परेचर बढ़ा बट हमने प्रेशर भी उतने ही लेवल पे बढ़ा दिया तो गैस फाइनली लिक्विफाई हो गई। टेम्परेचर बच्चों मैंने रखा 80 डिग्री सेल्सियस का। अब क्या हो गया? प्रेशर लगाया मान लो 5000 एटीएम का। सब डेटा क्या है यहाँ पे? सब नकली डेटा है, कृपया करके इन डेटा को असली मत समझ लेना, मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ। अब भी क्या है, गैस टेम्परेचर तो बहुत बढ़ गया, काइनेटिक एनर्जी बहुत बढ़ गई, बट हमने उन्हीं उसी के रिस्पेक्ट में क्या होगा, प्रेशर भी तगड़ा बढ़ा दिया, प्रेशर भी तगड़ा बढ़ा दिया उसको कंट्रोल करने के लिए। तो यहाँ पे भी क्या हो गया, मैनेजेबल है, यहाँ तक भी मैनेज है। अब आगे समझने की कोशिश करो, अब टेम्परेचर हो चुका है 110 डिग्री सेल्सियस। अब चाहे आप प्रेशर इनफाइनाइट भी लगा दो, अब जब आप प्रेशर इनफाइनाइट भी लगा दो, वैसे पॉसिबल नहीं है, बट जब आप इनफाइनाइट भी लगा दो, टेम्परेचर अब इतना हो चुका है 110 कि अब पार्टिकल्स नहीं रुकने वाले। तो इसी टेम्परेचर को हम क्या बोलेंगे, क्रिटिकल टेम्परेचर। क्या बोलेंगे, क्रिटिकल टेम्परेचर। अब क्रिटिकल टेम्परेचर की डेफिनेशन क्या है, the temperature above which gas can not be liquefied howsoever high pressure may be applied on it. क्या समझ, क्या बोला मैंने, वापस सुनना। Critical temperature is the temperature above which, above मतलब इससे ज्यादा, gas can not be liquefy howsoever high pressure may be applied on it. चाहे आप कितना भी हाई प्रेशर लगा दो, गैस अब लिक्विफाई नहीं होगी, गैस अब गैशियस फॉर्म में ही रहेगी, पार्टिकल्स अब पास पास नहीं आने वाले। बात क्लियर है? इसको हम कहते हैं क्रिटिकल टेम्परेचर। ये समझाना बहुत इंपॉर्टेंट था, ये वैसे असली में क्लास इलेवेंथ का टॉपिक है, बट पूरा टॉपिक समझाना जरूरी बनता है क्योंकि आप लोगों को सब कुछ आता ही है जैसा कि मैं जानता हूं। तो बच्चों स्टार्ट करें फिर आगे। तो क्रिटिकल टेम्परेचर आपको समझ में आ गया मैं क्या कहना चाह रहा हूँ क्रिटिकल टेम्परेचर के बारे में। अब मान लो, ध्यान से सुनना, गैस ए है और गैस बी है।
गैस ए का क्रिटिकल टेम्परेचर है 80 डिग्री सेल्सियस और गैस बी का क्रिटिकल टेम्परेचर है 200 डिग्री सेल्सियस। समझने की कोशिश करना, दो टाइप के बच्चे हैं स्कूल में। एक बच्चा है जो 80 डिग्री के बाद ही कंट्रोल में नहीं आता, 80 डिग्री सेल्सियस के बाद बोलता है अब तो मैं कितना ही प्रेशर लगा लो मैं तो स्कूल छोड़ के भागूंगा। और एक बच्चा जो 200 डिग्री सेल्सियस के बाद ही स्कूल छोड़ के भागेगा, उससे पहले उसके अंदर कंट्रोल पावर बहुत अच्छी है। अब मेरे को तो इन दोनों में कौन से को लिक्विफाई करना आसान है, किसको सेटल डाउन करना आसान है, पहले वाले को या दूसरे वाले को? किसको ठंडा करना आसान है, पहले वाले को दूसरे वाले को? सोच के बताओ कौन से बच्चे को आसान है। ये 80 डिग्री पे रोने लग जाता है, ये 200 डिग्री पे रोने लगता है। किसको आसान है लिक्विफाई करना? गैस बी को आसान है, क्योंकि 200 डिग्री तक स्कूल वाले पास अच्छे ऑप्शन हैं, तब तक स्कूल वाले कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। इसका थोड़ा मुश्किल मतलब गर्म होने का थोड़ा मतलब क्या कहते हैं, ठंडे होने का जो टेम्परेचर है तो बहुत ज़्यादा है। बात समझ में आ रही है क्या कहना चाह रहा हूँ? इसका क्रिटिकल टेम्परेचर ज़्यादा है, मतलब 200 डिग्री सेल्सियस तक ये हाई प्रेशर इस पर आप कितना भी लगा लो ये लिक्विफाई हो जाएगा, बट अबाउट 200 डिग्री सेल्सियस इस पर कितना भी टेम्परेचर प्रेशर लगा लो ये लिक्विफाई नहीं होगा। इसका देखो फटाफट 80 डिग्री सेल्सियस के बाद आप चाहे कितना भी प्रेशर लगा लो ये लिक्विफाई नहीं होगा, बिलो 80 ये लिक्विफाई हो जाएगा। तो कौन सी गैस को आप आसानी से लिक्विफाई कर सकते हो? इस वाली को ना, आपका रेंज ज़्यादा है, रेंज समझ में आया? आपके पास मान लो रूम टेम्परेचर 30 डिग्री सेल्सियस है, तो आप 200 डिग्री सेल्सियस तक इसको अलग अलग रेंज पे क्या कर सकते हो, लिक्विफाई कर सकते हो। अगर टेम्परेचर 70 डिग्री हो तब भी ये लिक्विफाई हो जाएगा, टेम्परेचर 110 डिग्री सेल्सियस हो तब भी ये लिक्विफाई हो जाएगा, टेम्परेचर 150 डिग्री सेल्सियस हो तब भी ये लिक्विफाई हो जाएगा। बट अगर इसको भी देखें तो 70 डिग्री सेल्सियस हो तो ये लिक्विफाई हो जाएगा, 110 डिग्री सेल्सियस हो तो लिक्विफाई नहीं होगा, 150 डिग्री सेल्सियस होगा तो लिक्विफाई नहीं होगा। तो सीधा सा मतलब क्या है, अगर जिस भी गैस का क्रिटिकल टेम्परेचर बच्चों ज़्यादा होगा तो ऑब्वियस सी बात है उसको लिक्विफाई करना भी क्या होगा बच्चों, आसान होगा। तो जिसका क्रिटिकल टेम्परेचर ज़्यादा उसको लिक्विफाई करना भी आसान, और जिसको लिक्विफाई करना आसान उसकी solubility क्या है बच्चों, ज़्यादा। तो आपको फाइनली ये वाला जो मैंने डब्बा बनाया है, ये डब्बा आपको क्या करना है बच्चों, याद रखना है। क्या पहला फैक्टर समझ में आ गया आपको, nature of gas being dissolve का? चलो बच्चों दूसरा फैक्टर पे आते हैं अब। दूसरा फैक्टर बच्चों nature of solvent, nature of solvent, nature of solvent बहुत आसान सा है, हम चार फैक्टर्स आज करेंगे फटाफट। नेचर ऑफ सॉल्वेंट बच्चों, नेचर ऑफ सॉल्वेंट समझने के लिए हमें एक लाइन समझनी पड़ेगी, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, ठीक है, आप लोगों ने पढ़ी होगी इलेवेंथ में, लाइक डिजॉल्व्स लाइक, आपकी एनसीईआरटी में दे रखी है, लाइक डिजॉल्व्स लाइक।
लाइक डिसॉल्व्स लाइक, इस लाइक लाइन का मतलब क्या है? जो जैसा होता है वो उसी में घुलता है। अगर आपका दोस्त बाइक का शौकीन होगा तो सीधी सी बात है आप भी कार या बाइक के शौकीन होगे, क्योंकि दोनों का इंटरेस्ट मैच करता है, तभी आप लोगों में फ्रेंडशिप बनी होगी। एग्जाम्पल दे रहा हूँ यहाँ पे, ज़्यादा इसको सीरियसली मत लेना। अगर आपके दोस्त को हरियाणवी गाने पसंद होंगे, आपको भी हरियाणवी ही पसंद होंगे, क्योंकि आपका इंटरेस्ट मैच होता है। बात क्लियर है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? सिमिलरली अगर मान लो कोई मॉलिक्यूल पोलर मॉलिक्यूल है, पोलर मॉलिक्यूल मतलब जिसमें एक पोलैरिटी जनरेट हो रही है, पॉजिटिव या नेगेटिव पोल जनरेट हो रहे हैं, ठीक है, तो वो किसके साथ इंटरेक्ट करने को सहमति करेगा? पोलर मॉलिक्यूल के साथ। तो पोलर पोलर के साथ आसानी से घुल सकता है। अब पोलर का मतलब क्या होता है मैं आपको समझाऊं, जैसे कि HCl। अब आपने मान लो HCl की गैस ली, HCl gas form में भी एग्जिस्ट करता है बच्चों, ध्यान रखना। आपने HCl की गैस ली, अब HCl में देखो Cl की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, ये इलेक्ट्रॉन अपनी तरफ खींचेगा तो इस पे आएगा नेगेटिव चार्ज, इस पे आएगा पॉजिटिव चार्ज। यहां तक बात क्लियर है? तो पोल जनरेट हो गए, पॉजिटिव और नेगेटिव पोल जनरेट हो गए। सिमिलरली आपने लिया वाटर, वाटर का स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से होता है। ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है as compare to hydrogen, oxygen electron खींचेगा नेगेटिव चार्ज, इस पे पॉजिटिव चार्ज, इस पे पॉजिटिव चार्ज। तो देखो ये भी एक पोलर मॉलिक्यूल हो गया, ये भी एक पोलर मॉलिक्यूल हो गया। तो इनके बीच की जो इंटरेक्शंस हैं बहुत ही अच्छी होंगी, बहुत ही पॉजिटिव इंटरेक्शंस होंगी। वेयर एज अगर एक पोलर होगा और एक नॉन पोलर होगा तो उनके बीच की इंटरेक्शन बहुत ही घटिया होगी, क्योंकि इंटरेक्शन का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, कोई इंटरेक्शन डाइपोल डाइपोल या कोई इंटरेक्शन ही जनरेट नहीं होंगे। बात क्लियर है मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? और अगर मान लो एक मॉलिक्यूल नॉन पोलर है और दूसरा मॉलिक्यूल भी बच्चों क्या है, नॉन पोलर है, सेम सेम हो गए, लाइक लाइक हो गए, तो ये क्या होगा, प्रॉपर इंटरेक्शन के साथ बॉन्डिंग बनाएंगे। यही लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, लाइक डिसॉल्व लाइक। जब भी आप solubility की बात करते हो हमेशा ध्यान रखना लाइक डिसॉल्व लाइक। अगर कोई पोलर होगा तो पोलर में घुलेगा, अगर कोई नॉन पोलर होगा बच्चों तो किस में घुलेगा वो, वो नॉन पोलर में घुलेगा। यहां तक बात क्लियर है? पक्की बात समझ में आई? तो लाइक डिसॉल्व लाइक ध्यान रखना। अब एग्जाम्पल समझा देता हूं आपको फटाफट दोनों के। अब मेरे को तो अगर पोलर को मैं अगर पोलर में घोलूंगा, मतलब अगर आपके पास कोई पोलर गैस और उसको आप एक पोलर लिक्विड में घोलोगे, तो अगर पोलर गैस को पोलर लिक्विड में घोलोगे तो क्या वो घुलेगी क्या बताओ? Polar gas in polar liquid घुलेगी या नहीं घुलेगी बच्चों? घुलेगी। Solubility बहुत ही ज्यादा होगी, solubility बहुत ही ज्यादा होगी। फॉर एग्जाम्पल HCl मैंने अभी बताया था पोलर है, अगर आप HCl gas को घोलोगे किसमें, इन वाटर, क्या घुलेगी बच्चों? अरे बहुत शानदार घुलेगी, पोलर इन पोलर। यहां तक बात क्लियर है? अगला non polar in non polar, अगर मैं नॉन पोलर को नॉन पोलर में घोलूं तो क्या घुलेगी नहीं घुलेगी? लाइक लाइक हो गया, घुलेगी। फॉर एग्जाम्पल CO2 gas, तो CO2 जो गैस होती है आप जानते होगे वो एक नॉन पोलर गैस है। क्यों? देखो CO का, CO2 का स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से होता है, अगर आपने पढ़ा होगा केमिकल बॉन्डिंग में, ठीक है बच्चों। तो ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है, यहाँ से खींचा, यहाँ से खींचा, डाइपोल मोमेंट ओवरऑल क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया बच्चों। नहीं है बस समझ में, एक कार्बन बीच में यहाँ से भी खिंच रहा है, यहाँ से भी खिंच रहा है, जब दोनों तरफ से इक्वल फोर्सेस से खिंच रहा है तो ओवरऑल पोलैरिटी कितनी आएगी बच्चों, जीरो। अरे बच्चों अगर आप, आप यहाँ पे, आप यहाँ पे फिजिक्स के हिसाब से देखो, आपके दोनों हाथ में एक एक ट्रैक्टर बाँध दिया रस्सी के थ्रू, इस हाथ पे भी और इस हाथ पे भी, और ट्रैक्टर की स्पीड है दोनों ट्रैक्टर्स की 40 किलोमीटर पर आवर की है, मान लो ट्रैक्टर की होती है। तो आप मेरे को एक बात बताओ, आप पे नेट फोर्स कितना लग रहा है, जीरो। आप क्या हो, नॉन पोलर कहलाओगे। हाथ वाथ टूटेंगे वो अलग बात है, बट फिजिक्स के सेंस में आप पे क्या फोर्सेस लग रहे हैं, जीरो फोर्सेस लग रहे हैं, ठीक है। वही बात है कार्बन पे कैसे फोर्सेस लग रहे हैं, जीरो फोर्सेस लग रहे हैं, इसलिए क्या होगा, वो कैसा होगा बच्चों, नॉन पोलर होगा। बात क्लियर है। और CO2 gas को अगर मैं घोल दूं किसमें, बेंजीन में, बेंजीन भी एक नॉन पोलर सॉल्वेंट होता है, तो क्या होगा, घुल जाएगा। बहुत आसान है। अब उल्टा कर दूं तो अगर मैं HCl को बेंजीन में घोलूं तो क्या होगा, घुलेगा नहीं घुलेगा बच्चों, नहीं घुलेगा। सिमिलरली अगर मैं CO2 को वाटर में घोलूं तो नहीं घुलेगा। अब आप बोल रहे हो सर आप तो करो कि CO2 water में नहीं घुलेगा, बट कोल्ड ड्रिंक में तो घुल जाता है। बेटा वो तो हाई प्रेशर पे लगाते हैं, वैसे इन जनरली solubility नहीं घुलेगा, मतलब solubility क्या होगी, कम होगी, बहुत कम होगी। तभी तो आपने बच्चों देखा होगा, तभी तो बच्चों आपने क्या देखा होगा कि जैसे ढक्कन खोलते हो तो कैसे CO2 बाहर निकलती है। एक तरह से उसको बंद कर रखा है कमरे के अंदर, जैसे कमरे का गेट खुलेगा ठुस बाहर निकलती है, ठीक है, बॉटल के ढक्कन से खुलते ही, ठीक है, एड में ये दिखाते हैं। तो ये बात समझने की कोशिश करो, आपको ये बात समझ में आ गई नेचर ऑफ सॉल्वेंट से कैसे रिलेट करेगा। चलो बच्चों तीसरा जो रिलेशन है वो है टेम्परेचर। बस दो रिलेशन और है, फिर घर चलते हैं। घर चलते हैं का मतलब ऐसे नहीं बच्चों कि आप मेरे घर आ रहे हो या मैं आपके घर आ रहा हूँ। घर चलते हैं का मतलब आप घर पे बैठो, आप पढ़ाई के मोड से आउट हो जाओगे आप थोड़ी देर बाद। तीसरा है टेम्परेचर। एक सेकंड होल्ड करना बच्चों। तो बच्चों टेम्परेचर और प्रेशर वाला फिर हम कल ही करते हैं क्योंकि थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, आज के लिए फिर हम इतना ही करेंगे, ठीक है। हमने दो सीखे आज पैरामीटर, एक तो नेचर ऑफ कौन सा देखा, nature of gas been dissolve, और एक देखा नेचर ऑफ सॉल्वेंट, ठीक है। तो I hope आपको सब समझ में आ गया होगा आज की क्लास में। प्लीज़ लाइक करना अगर आपको पसंद आया। एंड सेकंड इंपॉर्टेंट बात बच्चों ध्यान रखना, अगर आपको इलेवेंथ के न्यूमेरिकल सॉल्व करने हैं, अगर आपको मोल कॉन्सेप्ट पे थोड़ी और अच्छी पकड़ चाहिए तो आप इलेवेंथ के वीडियोस भी देख सकते हो, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपके पास टाइम तो बहुत सारा है ही, मैं वहाँ पे न्यूमेरिकल्स कराना चालू कर रहा हूँ। तो अगर आपको लगता है कि आपको न्यूमेरिकल्स करने की रिक्वायरमेंट है तो प्लीज़ आप न्यूमेरिकल्स करने के लिए इलेवेंथ के वीडियोस देख लीजिए, ठीक है बच्चों। तो तब तक खुश रहें, ठीक है, thank you.